अप्रोक्सीमेशन जो भी ले रहे हो वो करीब होना चाहिए। करीब का मतलब नहीं समझे, जैसे मान लीजिए अड़तालीस सौ सत्तासी है तो मैं इसको अप्रोक्सीमेशन में क्या ले रहा हूं, पांच हजार, और अंठानवे है तो ये सौ है। आप देख रहे हो ना, अड़तालीस सौ सत्तासी, फोर एट एट सेवन को मैंने फोर थाउजेंड नहीं लिया है, करीब में क्या है, फाइव थाउजेंड। बात समझ रहे हो ना? चौवालीस सौ, पैंतालीस सौ से पीछे हो तो चार हजार ले लेना, ऐसा नहीं है कि वो पांच हजार पे नहीं हो सकता, हो जाएगा। मान लो बयालीस सौ है, तुम पांच हजार लेके करोगे हो जाएगा, बट थोड़ा सा आगे पीछे आंसर आएगा, थोड़ा सा, ज्यादा बड़ा नहीं, थोड़ा सा। मैं जो आपको बताने जा रहा हूं उसमें 99% एक्यूरेसी है। आप लोग कैलकुलेटर उठा के आंसर निकाल के बैठे रहो। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं, सर आप तो वही बता रहे हो जो आंसर आने वाला है। अभी मैं आपको दिखाता हूं, सुनना मेरी बात। अगर मैं कहूं यहां से एक काम करूं, दो जीरो काट दूं, काट दिया बेटा, एक का पचास है, बोलो हाँ या ना? बिल्कुल सर। एक यूनिट कितने के बराबर है? एक यूनिट कितने के बराबर है? पचास, बोलो हाँ या ना? एक यूनिट कितने के बराबर है? पचास। कितना यूनिट तुम बढ़ाए? अंठानवे से कितना किए सर? दो। तुमने कितने यूनिट बढ़ाया? दो यूनिट बढ़ाया। अंठानवे से क्या किया? सौ। एक यूनिट पचास का है तो दो यूनिट कितने का होगा? सौ का है, बोलो हाँ या ना? बिल्कुल सर। तो इसमें क्या कर दो, दो यूनिट सौ, तो भैया इसमें सौ जोड़ दो, प्लस क्या करो सौ, तो अड़तालीस सत्तासी में सौ जोड़ोगे तो उनचास सत्तासी आएगा, बोलो हाँ या ना? यस सर। उनचास सत्तासी डिवाइड बाई क्या हो रहा है, डिवाइड बाई सर सौ, आंसर आएगा forty nine point eight seven. Calculator उठाओ, four eight eight seven divide by ninety eight, calculator उठा के चेक करो, कैलकुलेटर उठा के चेक करो, कोई ऐसा अप्रोक्सीमेट कैलकुलेशन दे सकता है क्या? ऐसा आंसर दे सकता है कोई?